नमस्कार, स्वागत है आपका TCS PATHSHALA के यूट्यूब चैनल पर। और आज हाजिर हैं हम आपके साथ क्लियर कट इन्फो में एक बहुत ही ज़रूरी और संवेदनशील मुद्दे को लेकर के। जैसे हमारा देश गति कर रहा है, विकास की ओर अग्रसर है, और हम भी चाहते हैं, आप सब भी चाहते हैं कि हमारा देश बहुत तेज़ी से डेवलप करे, वहाँ पे बड़ी-बड़ी इमारतें हों, बड़े-बड़े ब्रिजेस बने, लेकिन इन ब्रिजों की या इन इमारतों के कोलैप्स हो जाने पर कितनी सारी लोगों की जानें चली जाती हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि डेवलपमेंट नहीं होना चाहिए, लेकिन डेवलपमेंट होने के साथ-साथ अगर उसकी कीमत इस तरह से चुकानी पड़े व्यक्तियों को या हमें या हमारे लोगों को, हमारे देश के लोगों को, तो ये इस बात पर विचार करना बनता है और इस बात पर प्रश्न उठाना भी बनता है उन अधिकारियों से, उन जिम्मेदार व्यक्तियों से, क्योंकि जिस समय हम इस रेस में दौड़ रहे हैं कि हम बड़ी-बड़ी इमारतें खड़ी करेंगे या बड़े-बड़े ब्रिज बनाएंगे, तो हमें उस तकनीक का ऐसा प्रयोग भी तो करना चाहिए जिससे कि वहाँ पर सुरक्षा का भी ध्यान रखा जा सके। हम इतने सारी बातें जो आपसे कर रहे हैं या इतना ज़्यादा इस पर सवाल जो उठा रहे हैं, मेरे पास बहुत सारे, बहुत सारे ऐसे उदाहरण हैं जो मैं आज आपको दिखाऊंगा, और इसीलिए मैं लगातार इस बात पर चर्चा करना चाहता हूं कि ये जो डेवलपमेंट है, जो हम जिसे सो कॉल्ड डेवलपमेंट कह रहे हैं, इस डेवलपमेंट की गति इतनी तेज क्यों हो गई है कि जो बर्बादियां हैं वो कुछ ज़्यादा ही तेज़ी से हो रही हैं। ऐसा नहीं है कि चीज़ें गिरती नहीं हैं, ऐसा नहीं है कि चीज़ें ख़राब नहीं होती हैं, लेकिन वह एक निश्चित अवधि पर समाप्त होती थी और समाप्त होनी चाहिए। लेकिन आज उसका एक्सीलरेशन इतना ज़्यादा हो गया है, चाहे वो मानवीय हस्तक्षेप की वजह से हो कि हमने प्रकृति के साथ ऐसा हस्तक्षेप किया है कि डिसबैलेंस हुआ है, और चाहे तो उसका कारण करप्शन हो, और चाहे तो उसका कारण हमारी नीतियां हो, हमारी पॉलिसीज़ हो, चाहे तो उसका कारण कोई एक भ्रष्ट ठेकेदार हो, कोई एक समूह हो या कोई एक व्यक्ति हो, लेकिन इसका जो परिणाम भुगतना पड़ता है वो एक व्यक्ति को, आम जनता को और लोगों को भुगतना पड़ता है। आप ऐसे कैसे ऐसा संरचना बनाते हैं जो भ्रष्टाचार युक्त हो? और एक उदाहरण नहीं है, आपको मैं दिखाता हूं कितने सारे उदाहरण हैं। देखो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो रूफ है वो दिल्ली एयरपोर्ट की वो कोलैप्स कर गई है और कितने सारे लोग इसमें मारे गए हैं। गाड़ियों के ऊपर जो है पूरा का पूरा टर्मिनल गिरा, लोग गाड़ियों में फंस गए और वहां पर ही उन्हीं की उनकी डेथ हो गई। ये इस व्यक्ति की इमेज थोड़ा सा ब्लर कर दिया गया है, मतलब भयावह है। तो ऐसे ही देखिए ये टर्मिनल क्रैश कर रहा है। अब मतलब आप एक ऐसी जगह की संरचना का ये प्रश्न है जहां पर लोग प्रतिदिन आते जाते हैं, और ऐसा नहीं है कि कोई आम जगह है ना, हम एयरपोर्ट की बात कर रहे हैं। इतना ही नहीं, आप देख रहे हैं और भी चीज़ों को आप देखिए टर्मिनल क्रैश के बाद। और ये भाई साहब बिहार, एक बिहारी सब पे भारी कहावत भी है, सकारात्मक के साथ साथ नकारात्मक उद्देश्य में भी, उद्देश्य का मेरा कहने का मतलब है संरचना में। यहाँ पे हमारी सारी चर्चा इस बात पे हो रही है कि जो संरचनात्मक विकास हो रहा है वो डेवलपमेंट कहला रहा है या उससे बर्बादी हो रही है या उससे समस्याएं आ रही हैं। तो एक बिहारी सब पे भारी, ठीक है। ये कोटेशन भी आप, आप सुन करके हैरान हो जाएंगे कि आप देखें तो लगभग तेरह, तेरह ब्रिजेस कोलैप्स किए हुए हैं, थर्टीन, तेरह ब्रिजेस जो हैं वो कोलैप्स किए हुए हैं एक तीन सप्ताह में, मतलब एक महीने के अंदर तेरह तेरह ब्रिज जो है वो गिर गए। भाई साहब कैसे बना रहे हैं? और अगर एक ब्रिज गिर रहा है तो क्या हम उससे सीख नहीं ले पा रहे हैं? क्या जरूरी है कि हर स्टेट में जब दस से ज्यादा ब्रिजेस गिर जाएंगे तब हम उस पर विचार करना चालू करेंगे? अरे भाई गलती होती है, चलो ठीक है, हो सकता है ना चीज़ों को समझ पाए हो, ब्रिज बना उसका एंगल ठीक ना रहा हो, कुछ भी समस्या हुई हो, प्राकृतिक समस्या हो गई, एक ब्रिज गिर गया, एक ब्रिज के बाद भी हम दूसरे वाले ब्रिज को भी ठीक नहीं कर पाए, या तीसरा वाला जो ब्रिज बनाए उससे भी हम दोनों चीज़ों से सीख नहीं सीख नहीं पाए। गलतियों से तो सीखने की प्रक्रिया होती है, और अगर हम इस डेवलपमेंट में इन चीज़ों को नहीं सीख पा रहे हैं और तकनीक का सही उपयोग नहीं कर पा रहे हैं तो ये तो डेवलपमेंट कहीं से हो नहीं रहा है। ये डेवलपमेंट हमें ले जा रहा है विनाश की ओर। मैं इसलिए इतना क्वेश्चन कर रहा हूं कि गलती एक बार होती, अच्छा ये फ्रीक्वेंट होता रहता है। हमारे यहाँ इतनी ज़्यादा पॉलिसीज़ की, पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट करने में अनदेखी होती है कि एक के बाद एक हादसे। अभी कुछ दिन पहले का आ, मामला है दिल्ली में ही, दिल्ली वाले जो कोचिंग सेंटर्स में तीन बच्चों की डेथ हो गई। इस चीज़ की जिम्मेदारी कौन लेगा, इस चीज़ के लिए कौन जिम्मेदार है, मैं यह प्रश्न चाहता हूं। या ये चौदह तेरह तेरह ब्रिज के कोलैप्स हो जाने के लिए क्या उन अधिकारियों को आप केवल सस्पेंड कर देने से आप उन व्यक्तियों को वापस कर देंगे उनकी ज़िंदगी जिनकी जान चली गई? या ऐसे परिवार जिन्होंने अपने आदमी को खो दिया है, अपने व्यक्तियों को खो दिया है, आप उनको मुआवजे देकर के संवेदनाएं लेकर के जो है आप उनकी पूर्ति कर देंगे? कोई भी सरकार अथवा कोई भी अथॉरिटी यह नहीं कर सकती। हमारे यहाँ प्रचलन हो गया है, बड़ा हादसा हुआ, ट्रेन का हादसा हुआ और क्या कहते हैं उस पर मुआवजे की घोषणा हो गई, ये हादसा हुआ उस पर मुआवजे की घोषणा हो गई। The question is how long, कब तक, कब तक ये प्रक्रिया चलती रहेगी? क्या हम अपने हो रही गलतियों से या हो रहे हादसों से सीख नहीं ले पा रहे हैं? क्या हम तकनीकें को ठीक तरीके से लागू नहीं कर पा रहे हैं? क्या जाता है अगर हमें सीखना ही पड़े तो हम तकनीकें सीख करके लागू कर सकते हैं। संसाधनों की कमी है तो आप प्राइवेट प्लेयर्स को ला सकते हैं, आपके पास प्राइवेट पब्लिक मॉडल है, आप उसे यूज कर सकते हैं। कुछ नहीं जाता है अगर तकनीकों का सही प्रयोग करके लोगों के लिए सुरक्षित संरचना बनाई जा सके तो क्या जाता है। अगर सरकार इन चीज़ों को ठीक से लागू नहीं कर पा रही है तो लाइक इनवाइट करिए प्राइवेट प्लेयर्स को।
वो ऐसा भी कर सकते हैं। बाय द वे ये ऐसे ब्रिजेस हैं, आप देख रहे हैं, तारीख भी लिखी हुई है, ठीक है, और साथ ही साथ आप देख रहे हैं एक साल में सात पुल गिरे हैं, कहां से कहां तक, लोकेलिटी भी, मतलब ये भी चीज लिखी हुई कहां से कहां तक, भागलपुर से लेकर बेगूसराय तक एक साल में सात ब्रिज कोलैप्स हुए हैं भाई, सात ब्रिज, जिसको शायद बनने में कितना समय लगा होगा, कितना सारा पैसा गया होगा, कितना सारा पैसा जो है वो खर्च हुआ होगा। और ये पैसा किसका है? ये पैसा सरकार जो लगाती है, ये पैसा किसका है? ये पैसा जनता का है। किस कारण से कोलैप्स हो रहा है, इस पर विचार करना बिल्कुल जरूरी है, क्योंकि अगर कोलैप्स हो रहा है तो देर इज रीजन, या तो करप्शन ज्यादा है, कमीशन ले लेने के कारण वो लोग इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहे, या तो निगर-, अनदेखी इतनी हो रही, खराब मटेरियल सप्लाई हो रहा है। और अगर एक बार खराब मटेरियल की सप्लाई हुई, एक ब्रिज गिरा, तो हमने दूसरे वाले ब्रिज में अच्छे मटेरियल क्यों नहीं लगवाए? ये बड़ा सोचने का विचार है। गुजरात में एक हादसा हुआ था, मोरबी ब्रिज कोलैप्स हुआ था। आप देख रहे हैं पचपन बच्चों की डेथ हो गई है और कुल मिलाकर के एक सौ पैंतीस बच्चों की डेथ हुई। बड़ी दर्दनाक चीज है। यहाँ पे अठारह महीने का भी एक बच्चा मर गया है। ऐसा बच्चा जिसने अभी जीवन को ठीक से जिया ही नहीं, जिसके जीवन की शुरुआत ही नहीं हुई। हो सकता है कि यह बच्चा या ये जो पचपन बच्चे को डेथ हुई है, ये आगे चल करके भारत की जीडीपी के लिए बहुत कारगर साबित होते। हो सकता है कोई इनमें से बहुत बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट बन जाता, कोई इसमें से बहुत अच्छी परीक्षा पास करके देश सेवा में जाता, कोई सरकारी नौकरियों में जाता, कोई सेना में जाके देश की सेवा करता। लेकिन ये किस वजह से चले गए? एक ब्रिज कोलैप्स की वजह से। इन्हें तो यह भी नहीं पता होगा कि हमारी गलती क्या है जो हमारी डेथ चली, डेथ हो गई। ऐसे बड़े-बड़े हादसे, मैं तो कुछ चीज़ों की क्लिप लेकर के आपके सामने बात कर रहा हूं, ऐसे कितने सारे हादसे हैं हमारे भारत में होते रहते हैं। बट हमारे यहाँ जब उसकी जांच पर कोई कमेटी बैठती है तो लीपापोती कर दी जाती है। कमेटी बैठती है, उसकी रिपोर्ट फिर बाद में दस दिन के लिए मामला गर्म रहता है और दस दिन के बाद जैसे ही चीज़ें मैनेज होना स्टार्ट हो जाती हैं फिर भूल जाते हैं लोग। हमारे यहाँ भूलने की बड़ी बीमारी है। कोई भी नेता कोई भी प्रॉमिस करेगा, ठीक है, नहीं पूरा कर पाएगा, आप उससे नाराज रहेंगे, अगली बार वोट नहीं करेंगे, फिर से वोट आएगा, फिर से दो दस लुभावने भाषण लेकर के आएगा और फिर आप पुरानी बात को भूल करके कहेंगे चलो ठीक है करते हैं। ये भूलने की बीमारी भारतीयों में है थोड़ी सी। तो ये आप देख रहे हैं, ये अठारह वर्ष अठारह महीने का बच्चा, मतलब कि ये नोबडी नोज, नोबडी नोज कि क्या ये आगे कर सकता था, भारत के लिए कितना ज़्यादा ये योगदान कर सकता था, कितना महत्वपूर्ण व्यक्ति हो सकता था। लेकिन इसकी जान क्यों गई पता है? क्योंकि हम क्वेश्चन नहीं करते अपनी अथॉरिटी से।
हम क्वेश्चन नहीं करते पॉलिसी फॉर्मिंग पीपल से, या जो फ्रेम करते हैं पॉलिसीज़ को, या जो इम्प्लीमेंट करते हैं पॉलिसीज़ को, या ये इतना बड़ा भ्रष्टाचार कोई आसान प्रक्रिया थोड़ी, बड़ा बड़ा जो ब्रिज गिर जा रहा है और थोड़े बहुत नहीं, इतने सारे लोगों की डेथ हो जा रही है और ऐसे ऐसे ब्रिज कोलैप्स कर रहे हैं जिनको 1700 करोड़ में बनाए गए हैं। 1700 करोड़ मतलब समझ रहे राज्यों की जीडीपी निर्धारित हो सकती है। मतलब इतना ज्यादा पैसा जो है वह वेस्ट हो जा रहा है। और अगर ऐसी चीजें, अगर ऐसी घटनाएँ रिपीटेडली हो रही हैं तो परेशानी केवल यही नहीं है कि ये क्यों हो रहा है, परेशानी इसमें है कि हमारे पैसे का वेस्टेज क्यों हो रहा है, परेशानी इसमें है कि हमारी पॉलिसी जो फ्रेम कर रहे हैं वो लोग इस पर ध्यान क्यों नहीं दे रहे हैं, परेशानी इसमें है कि ये भ्रष्टाचार क्या नियंत्रित नहीं हो सकता है, परेशानी इसमें है क्या हम ठेका उन्हें नहीं दे सकते जो ईमानदारी से इनसे बेहतर काम कर सकें, परेशानी इसमें है कि हम जहां से माल की सप्लाई लेते हैं उनको क्या हम लोग अच्छे से नहीं चुन सकते। अगर 40% कमीशंस चले जाएंगे तो 60% में वो भी अपने प्रॉफिट को लेते हुए, मैं ये दावा नहीं कर रहा हूं कि ऐसा हो रहा है, बट मैं ये क्वेश्चन जरूर कर रहा हूं कि अगर नहीं हो रहा है so why these things are happening repeatedly, ये चीजें बार-बार क्यों हो रही हैं। बीइंग अ सिटीजन आपको भी यह प्रश्न जरूर बनाना चाहिए और उठाना भी चाहिए, अपने अथॉरिटीज से उठाना चाहिए। आइए थोड़ी सी बात करते हैं कि क्या ये जो घटनाएं हो रही हैं ये कभी नहीं हुई, आज ही ज़्यादा हो गई हैं क्या? तो ऐसा नहीं है, मैंने पहले भी कहा है कि कारण इसके बहुत सारे हो सकते हैं। इसके कारण प्राकृतिक भी होते हैं। प्राकृतिक घटनाओं का मतलब है कि कोई ऐसी लैंडस्लाइड्स हो गई, जैसे अभी केरला में हो गई। ऐसे कई बार घटनाएं होती हैं कि प्राकृतिक घटनाओं से जो जो है हैम्पर होती हैं चीज़ें। बट मैं फिर से कह रहा हूं, अनियंत्रित विकास इसका बड़ा कारण है। आज के सदियों पहले भी महाद्वीप विस्थापित हुआ करते थे, हानियां हुआ करती थी, चीज़ें टूटा करती थी, लेकिन मनुष्य के गतिविधियों ने, मानव ने डेवलपमेंट को इतनी तेजी से उसकी तरफ भागे हैं और बैलेंस नहीं मेंटेन किया है, जिससे कि नेचुरल इम्बैलेंस हुआ है। और नेचुरल इम्बैलेंस हो जाने के कारण जो है ये जो हानियां 20 वर्षों में हो रही थी वो एक ही वर्ष में 20 बार हो रही हैं। ये अनियंत्रित जो विकास की गति है, जिसे हम लोग सो कॉल्ड डेवलपमेंट कह रहे हैं, लेकिन अगर ये डेवलपमेंट हमारे इस प्रकार प्रकार के रिपरकेशन पे आ रहा है, ऐसे परिणाम पर आ रहा है, तो समझना पड़ेगा। पहले भी प्राकृतिक कारणों से चीज़ें समाप्त होती थी, गिरती थी, लेकिन हमारे मानव के हस्तक्षेप ने, अनियंत्रित विकास ने इसको बहुत तेजी से एक्सीलरेट कर दिया है, बहुत तेजी से इसमें वृद्धि कर दी है।
और ये इम्बैलेंस का कारण है जिससे कि हम लोग जिसे डेवलपमेंट कह रहे हैं कि बड़ी-बड़ी इमारतें खड़ी करेंगे, बट ध्यान रखना पड़ेगा कि उस इमारत को खड़ी करने में उसका जो कीमत है कहीं किसी की मृत्यु से तो नहीं चुकाना पड़ेगा। इसके साथ ही साथ अगर आप कभी देखें तो प्रशासनिक कारण भी हैं इसके, और प्रशासनिक कारण का मतलब है कि भ्रष्टाचार। प्रमुख कारण जो है वो यही है कि भ्रष्टाचार। भ्रष्टाचार का जीता जागता उदाहरण मैंने आपको आ, क्या कहते हैं बताया था अभी कि 1717 करोड़ में बने हुए जो ब्रिज हैं वो ताश के पत्तों से की तरह अगर बिखर जाएं तो ये इतना बड़ा अमाउंट वेस्ट तो हो गया, इतनी बड़ी प्लानिंग वेस्ट हो गई। और क्वेश्चन केवल ब्रिज पर नहीं है, क्वेश्चन है पॉलिसी फ्रेमिंग पर, क्वेश्चन है संरचना के ट्रस्ट पर। लोग विश्वास कैसे करें कि जो बड़ी बिल्डिंग बन रही है उसमें रह पाएंगे या रहेंगे हम, ये जो ब्रिज बना है इस पर चलना सेफ है। क्वेश्चन है ट्रस्ट डेफिसिट का, क्वेश्चन है प्रशासनिक ये ये निगरानी कैसे नहीं की गई इन चीज़ों की, क्या समस्या हुई, कहां पे कौन भ्रष्ट रहा, नेताओं की समस्या है या ठेकेदारों की है या जो भी सब लोग मिल करके काम करते हैं। अरे भाई जान की बात है, और अगर जान की कीमत पर विकास हो रहा है तो इसे विकास कहना उचित नहीं है। 1905 में बना हुआ लॉर्ड कर्जन का ब्रिज अभी तक ऑपरेशनल है, हालांकि उस पर अब, अब गाड़ियों को मना कर दिया गया है। यहाँ पे हम दो साल ब्रिज बनाते हैं और गिर जाता है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वो बहुत अच्छा बना हम खराब बना रहे हैं, लेकिन वाई इज दिस हैपनिंग, ये हो क्यों रहा है? सो, ये थोड़ा सवाल है, ये सवाल हमें पूछना चाहिए, आपको पूछना चाहिए, अपने आसपास के लोगों से जो जिम्मेदार लोग हैं उन तक ये प्रश्न जाना चाहिए और उन्हें ये समझना होगा कि अगर इस तरह के डेवलपमेंट कर रहे हैं तो हो सकता है आपका थोड़ा बहुत बेनिफिट हो जाए, लेकिन इससे बहुत सारे लोगों की ज़िंदगियां समाप्त हो जाती हैं और जो कि उचित नहीं है। इस कीमत पर विकास तो बिल्कुल उचित नहीं है, ठीक है। इसी के साथ साथ आप देखिए, आप हालांकि मैं ये नहीं कह रहा हूँ भारत डेवलप नहीं कर रहा है, भारत डेवलप कर रहा है। हमारी जो आ, क्या कहते हैं रिपोर्ट है उसमें भारत का स्थान थोड़ा सा ठीक आया है, भ्रष्टाचार थोड़ा कम हुआ है, लेकिन इस स्पीड से कम होगा तो आज 75 वर्ष हो गए हमें आज़ाद हुए, तो कितने 150 वर्षों में, तब तक तो बहुत सारी जिंदगियां जो हैं वो चली जाएंगी। तो थोड़ा इसे इस पर भी ध्यान देना पड़ेगा, सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ जब निर्माण हो रहा होता है तो उसकी निगरानी क्यों ठीक से नहीं होती, निगरानी करना चाहिए। साथ ही साथ जो घटिया सामग्री का उपयोग करते हैं, मैंने आपको पहले ही बता दिया, तो मिली भगत से अगर काम होता है तो बेहतर नहीं होगा। कुछ और चीज़ें हैं जिन पर चर्चा होनी चाहिए कि इन पर सुधार कैसे होना चाहिए। तो जब कमियां पता होती हैं किसी व्यक्ति को तो उसका सोल्यूशन ऑटोमेटिक मिल जाता है। सबसे बड़ी दिक्कत तभी होती है जब समस्या ही ना पता हो। तो जब आपको समस्या पता है कि प्रशासनिक कारण से दिक्कत हो रही है तो आप उसमें सुधार ले आइए, प्रशासनिक कारणों में सुधार होना चाहिए, ठीक है। उन नेताओं की या उन ठेकेदारों की मिली भगत को समाप्त करना चाहिए। ठेकेदारी की प्रक्रिया थोड़ी सी बहुत ज़्यादा स्पष्ट रखनी चाहिए जिससे कि जितना कम भ्रष्टाचार हो उतना उचित है। इन सब चीज़ों पर ध्यान दिया जाना चाहिए, ठीक है। और कोशिश किया जाना चाहिए कि जो तकनीक है उसको बेहतर तरीके से उपयोग किया जाए। हम लोग विदेशों से सीख सकते हैं या जिस भी देश में ऐसी घटनाएँ नहीं होती हैं या जहाँ के स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा स्टेबल हैं वहाँ से सीख सकते हैं। जो हमारी इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी है, वर्तमान की मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, उसका प्रयोग कर सकते हैं। और मॉडर्न टेक्नोलॉजी से क्या कर सकते हैं, चीज़ों को बहुत स्टेबल कर सकते हैं, बढ़िया बना सकते हैं, जिससे सुरक्षा मुहैया करा सकते हैं अपने नागरिकों को। इसी के साथ साथ अगर संसाधनों को और बेहतर करना है तो आप पीपीपी मॉडल भी अपना सकते हैं, मतलब सार्वजनिक निजी भागीदारी, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। ये भी एक अच्छा तरीका है जिससे कि संसाधनों को जल्दी से पूरा किया जा सकता है और साथ में डेवलपमेंट को गति दी जा सकती है और गुणवत्तापूर्वक डेवलपमेंट किया जा सकता है। कारण अगर हमें पता है तो कारण का सोल्यूशन, और सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है ना, किसी भी चीज़ का ऑब्जर्वेशन। अगर आप ऑब्जर्वेशन टाइम पे नहीं कर रहे होंगे, रेगुलर पैटर्न पे नहीं कर रहे होंगे, तो भ्रष्टाचार हो जाएगा। और पूरे से ब्रिज में अगर थोड़ी सी भी भ्रष्टाचार की उसमें आँच लग गई है तो वह ब्रिज कोलैप्स कर जाएगा उसी जगह पर। जैसे महात्मा गांधी ने कहा था कि अगर किसी समाज में यह देखना है कि तबका कोई भी समाज कितना मजबूत है, तो उन्होंने उसको तुलना किया था एक जंजीर से कि कोई भी जंजीर उतनी ही मजबूत होती है जितनी उसकी सबसे कमजोर कड़ी। तो ऑब्जर्वेशन बहुत ज़रूरी है। ऑब्जर्वेशन अगर नहीं होगा तो फिर बात नहीं बन पाएगी। मूल्यांकन होना चाहिए, उन पर दबाव होना चाहिए, साथ ही साथ हमें इस बात का जानकारी होना चाहिए कि जलवायु परिवर्तन किस प्रकार से हो रही है, हम जहाँ पे ब्रिज बना रहे हैं वहाँ पर एंगल कैसा बनना चाहिए, साथ में वाटर का फ्लो कैसा है, यहाँ की मिट्टी कैसी है, हर एक चीज़ पर अगर बेहतर निगरानी रखी जाए तो मुझे लगता है आप उसके बेहतर डिज़ाइन को बना पाएंगे और आपको ऐसी समस्याओं से थोड़ी सी निजात मिल पाएगी। ठीक है, तो ये ये कुछ चीज़ें हैं जिन पर आपको या हमारी सरकार को ध्यान देना चाहिए ताकि ऐसी घटनाएं, ऐसी जो बार-बार घटनाएं हमको देखने को मिलती हैं, ये देखने को ना मिले। यह कार्य केवल मेरा ही नहीं है, आपका भी है। आप भी अथॉरिटीज से जब तक क्वेश्चन नहीं करेंगे तब तक वहाँ पे सुधार संभव नहीं है। और ऐसी संरचना अगर विकास मृत्यु की कीमत पर हो रही है या विकास का पहिया मृत्यु की कीमत पर चल रहा है, तो ऐसे पहिए को निकाल दिया जाना चाहिए और एक ऐसे उपयुक्त टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जाना चाहिए जिससे सुरक्षा कायम की जा सके, क्योंकि अगर अस्थायी विकास होता है तभी उन्नति है। इस प्रकार के अस्थायी विकास और इस प्रकार की बर्बाद संरचना का प्रयोग करके या बना करके हम निश्चित तौर पर आगे नहीं जाएंगे, बल्कि हमें इसका बहुत बड़ा खामियाजा अपने ही लोगों को समाप्त होते हुए देख करके भुगतना पड़ेगा।
बाय द वे, धन्यवाद। आज के ऐसे बहुत सारे टॉपिक जो भी होंगे हम आपके लिए लेकर के आएंगे। आप चैनल पे अगर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ हम लोग का TCS PATHSHALA करके टेलीग्राम पर चैनल है, आप वहाँ पर जुड़ जाएं। टेलीग्राम पर जो है वो रेगुलर पैटर्न पे हम लोग एक करंट अफेयर्स की टैब ले आते हैं। टैबलेट मतलब उसे अगर आप खाएंगे तो आपके कंपटीशन में आपकी काफ़ी मदद हो जाएगी। जैसे टैब खाने से, टैबलेट खाने से आपकी सेहत में सुधार होता है, वैसे आपकी परीक्षा की सेहत में सुधार होगा। बहुत इंपॉर्टेंट है। आप TCS PATHSHALA सर्च करेंगे, टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएंगे, ठीक है। तो वहाँ पर सारी अपडेट आपको मिलती रहेंगी, ठीक है। वीडियो अच्छा लगे तो दूसरे को आप शेयर कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगले ऐसे ही किसी ज़रूरी मुद्दे पर। अपनी राय ज़रूर दें इस मुद्दे पर, आप क्या सोचते हैं। Thank you.